हेलो दोस्तों, मैं सूरज सर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Suraj Patel education में। दोस्तों, जितने भी आइडियल Mumbai Univeersity के फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, चाहे वो टी वाई बी कॉम हो, टी वाई बी ए हो या टी वाई बी एस सी के स्टूडेंट हो, साथ ही साथ एम कॉम के स्टूडेंट हो या एम ए के स्टूडेंट हो या एम एस सी के स्टूडेंट हो, ये सभी स्टूडेंट को इंतजार था कि हमारा एग्जाम कब से होने वाला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको यह भी बताने वाला आपका एग्जाम कब से चालू होने वाला है, साथ में आपको हॉल टिकट कब मिलने वाला है, आपको मॉक टेस्ट कब होने वाला है, सब डिटेल वीडियो को बत, इस वीडियो में बताने वाला हूँ, डिटेल इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना और उन भाइयों को तो जरूर शेयर करना इस वीडियो को जिन्हें इस वीडियो की जरूरत हो। और जितने भी न्यू दोस्त इस वीडियो में जुड़ रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू के बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, आप ये बॉक्स देख के चले मत जाइए, नीचे के इंस्ट्रक्शन है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जैसे कि मैंने बोल दिया मॉक टेस्ट और हॉल टिकट को लेके। दोस्तों, सबसे पहला जो आपका डेट है टी वाई बी ए का, दोस्तों अभी तक टाइम टेबल नहीं आया है, लेकिन आपका एग्जाम कब से होगा वो डेट बता दिया गया है। टी वाई बी ए का फ्रेशर हो या रिपीटर हो, 8 जून से एग्जाम होने वाला है। टी वाई बी कॉम के स्टूडेंट का भी 8 जून से एग्जाम होने वाला है 2020-21, फ्रेशर हो या रिपीटर हो। T Y B S C student fresher और रिपीटर का भी 8 जून से ही एग्जाम होने वाला है 2020-21। ये टी वाई स्टूडेंट था। दोस्तों, अब इसके नीचे कुछ गाइडलाइन दिया है जो मैं आपको अभी कुछ टाइम में एक्सप्लेन करने वाला हूं, लेकिन उसके पहले दोस्तों मैं इधर और भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दे देता हूं, ठीक है। अब बात करते हैं एमए पार्ट 1 फ्रेशर और रिपीटर का, इनका 10 जून से एग्जाम होने वाला है। एमए पार्ट 2 का एजुकेशन का 11 जून से होने वाला है। उसी तरीके से M.Com Part 1 फ्रेशर और रिपीटर का भी एग्जाम जो है वो 10 जून से होने वाला है और पार्ट 2 एमकॉम पार्ट 2 का एग्जाम 11 जून से होने वाला है। एमएससी पार्ट 1 का 10 जून से होने वाला है। MSc part 2 mathematics and computer science का 11 जून से होने वाला है, फ्रेशर एंड रिपीटर स्टूडेंट। दोस्तों, मैंने अभी आपको डेट बता दिया है कि एग्जाम आपका कब से होने वाला है, चाहे वो टीवाई हो, चाहे वो एमकॉम हो, एमए हो, एमएससी हो, बीए हो, अपना जो भी स्ट्रीम हो आपका मैंने अभी बता दिया। अब इंपॉर्टेंट बात आता है गाइडलाइन क्या दिया हुआ है, आपको हॉल टिकट कब मिलेगा, क्या मिलेगा, वो बात कर लेते हैं। दोस्तों, पहली बात, ये जो एग्जाम जिनका मैंने अभी डेट बताया है ये किन स्टूडेंट के लिए अप्लीकेबल है, तो ये उन स्टूडेंट के लिए अप्लीकेबल है जिन्होंने सितंबर टू दिसंबर 2020 में एडमिशन लिया हुआ था। ये एग्जाम सिर्फ उनके लिए अप्लीकेबल है। साथ ही साथ जो भी एटीकेटी के स्टूडेंट है, ओल्ड एंड रिपीटर स्टूडेंट, जिन्होंने भी अपना फॉर्म दिसंबर सितंबर से दिसंबर के बीच में फिलअप किया था केटी के एग्जाम का, ये उनके लिए ही एग्जाम अप्लीकेबल है, वही एग्जाम ये दे सकते हैं।
बात करते हैं कि जो आपका एग्जाम है दोस्तों वो पूरा एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है एज पर मुंबई यूनिवर्सिटी के सर्कुलर बेस। टाइम टेबल कब आएगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क बनता है आप लोगों के दिमाग में कि एग्जाम का टाइम टेबल सर कब आएगा, तो एग्जाम डेट आया हुआ है। तो मुंबई यूनिवर्सिटी ने इसके रिलेटेड भी कहा है कि आपका एग्जाम टाइम टेबल बहुत ही जल्द आपको इस वेबसाइट के लिंक पे मिल जाएगा, जिसका लिंक उन्होंने नीचे दिया हुआ है, मतलब जल्द से जल्द आने वाला है। बात कर लेते हैं हॉल टिकट आपको कब मिलेगा। तो दोस्तों हॉल टिकट आपको बोला है स्टूडेंट आईडी को लॉगिन करने के बाद 4-5 दिन पहले आपके एग्जाम के पहले आ जाएगा। मतलब जब भी आपका एग्जाम डिक्लेयर किया जाएगा उसके मतलब जैसे कि अभी अगर 10 तारीख है, ऊपर 8 टीवाई वालों का 8 तारीख था, तो 4-5 दिन पहले आपको हॉल टिकट आपके लॉगिन आईडी पे मिल जाएगा। आप उधर से लॉगिन आईडी करके ले सकते हो, ठीक है, स्टूडेंट आईडी से। देन दोस्तों बात आती है कि मॉक टेस्ट कब होने वाला है। तो दोस्तों आपका मॉक टेस्ट मुंबई यूनिवर्सिटी आपके एग्जाम के 3-4 दिन पहले ही कंडक्ट करवाएगा, जिसके रिलेटेड वो नोटिस भी देगा और इस चैनल पे आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल भी जाएगी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आपसे अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।